उत्तरपरदेश देश का एक मत रज्जच था जिसमे अपने आपकों पलाएं नहीं होने दिया जनौतियां आने पर हम पलाएं नहीं करती है उसका मुकाब़ा करते हैं और उत्तरप्रदेश में आज बदलती ही तस्दीर विशी का उधारा है। वाजनी के किरुण्यों और सुनुकातों से दांकों पर गें विश्वास करके भारत की लोग कांक्रिक परंपराने हम सब को रखाये। ना भेट वाओते सासिन के विश्वास कराव हरे तब को रहा है। चार लाग करोल के से धिक का लिवेश उसी पोर्टा की मातिर से तरफ पर देश करा है। एंटी भूमाथ्या का स्कॉर्स ने हमने चौसब हजार एकर लैंड उन से मुक्त कराया। और मुक्त करा करके आज रहा कर हम लोगों ने अपना डिफैंस पोली रोड के लेंड हम लोगों ने उपलक इभर ग्राइस्ने से जारत करने हो रहे है। दुनिया उन्देश के अंदर हो रहे है। तक्वेश आसन क्यों से आउजित रोशोप किस करेकर में आज हम लोगों इस माया नगरी में आये हैं। धर्म की नगरी से धर्म के प्रदेश से और्थ के प्रदेश में हैं। और मुझे प्रसंता है कि मुझे अगले 24 घंटे तक यहां रहना है। और इन 24 घंटों के अंदर मुझे यहां विभिन में इस्टेक होड़र्स के साथ संबाद करना है। संबाद की सुर्वात उत्रदेश 24 की ओर से आईट इसकारिक्टरम से होड़ा है। मैं सबसे पहले आप सभी UPTF से जुड़े हैं। बंधों का, बहनों का मैं उत्रदेश सासन की ओर से और उत्रदेश की जनता की ओर से, हीरदय से अभिनंदन करता हूं। मंच परपस्तिक प्रदेश सरकार में मेरे सयोगी मंत्री, और दुपिक विकास के मंत्री सिनन्द कोपान नंदी जी। प्रदेश सरकार में नेरे सयोगी मंत्री, इस टैंप और रेजिटेशन बिभाग में जिन्होंने करांदिकारी परिवर्तन किया है स.A.C. लविंदर जैश्वाल जी, और तयोगी विकाल्स के आयुक्त से अर्विंदु कुमार जी, प्रदेश सरकार में, मुख्यमंत्री के सलाकार के रूप में अपनी सेवाई प्रदान कर रहे हैं, जिन्होंने इससे पूर प्रदेश में, ग्रहे सचिव के रूप में, और इंफ्रस्ट्रक्चर के कार्यों को खासतोर पर जो आप प्रदेश के अंदर एक्स्प्रेस हाइवे चेर्मेन सी पंकाज जैस्वाल जी, महासेचिव प्रफेसर राम शंकर उपाध्य जी, महराश्ट सरकार के पूर्व ग्रह मंत्री सी क्रिपाज संकर सिंग जी, गोरकपुर के लोकप्रिय सांसर, जी रवी किसंजी, विजदा रवी किसंजी को देखकर आप सब कोई विश्वास होता होगा कि प्रवासी भार्तियों की उफ्तरवदेश में अब पेट बढ़ी है, आज की इस कारिक्रम में जिन माहनभावने अपने विचारों को रखा है और जिनके हम यहाँ पर देख रहे हैं, पदम पृुषकार से संभानि बाक्टर शुमा घोष्व जी ने यहाँ पर कारिक्रम को बंद्णा से ही विजद्ण बिनायर्त की बंद्णा और सिéeग्राम की बंद्णा करके इस कारिक्रम का सुभारंब किया है, अपने यहां पर उत्तर प्रदेश के बारे में भी और अपने अंधाओं को साझा जिनों ने किया है ऐसे महान भाव में सिद्विने कृष्णा जी है, स्यजीत यादो जी, प्रभसर राम संकर पाद्भा जी, पंकत जैस्वाल जी और अपने से हरे एक जोभी युपी का इस्पोरा से जुड़ेवे मान भाव हैं, उनके पास अपने अंधाओं का एक लंबा बहुत कुछ कहने के लिए और अपनी बातों को साझा करने के लिए बहुत कुछ है लेकिन समय की बात दिता आपके लिए भी होगी, मेरे लिए भी होगी, इसलिए मैं यहाँ पर आईज़िकों ने एक समय सीमा के अंदर इससे सीमित किया है मैं प्यास करूँगा कि आप सब की बातों को अपने इस और बोधन के साथ समाहित कर सकूँ और आपके जो भी सुझा होंगे उत्तर प्रदेश के देश्टी से, उत्तर प्रदेश की 25 करोड जनता के जीवन में फरिवरतन लाने के लिए उसे उत्तर प्रदेश सरकार सहर्ष विकार करेगी और उसमें अपनी और से भरपूर योगतान भी देगी बंधो, सामाने तह हमेशा लोग आते हैं, भाषण करते हैं, सब कुछ होता है लेकिन संकट के समय कौन हमारे साथ खड़ा हो सकता है यहा हमारी कसोटी का मानक बनता है मेरा इमानना था कि और हम सब इस बात को मान सकते हैं कि इस सदी का सबसे बड़ा संकट आया था और खास तोर पर प्रवासियों पर जब इस सदी की सबसे बड़ी महामारी आयी थी और उस महामारी के दोरान किस प्रकार किस्तिती थी उत्तरवर्देश देश का एक मत्र राज्य था जिसने अपने आसे पलाइन नहीं होने दिया लेकिन उत्तरवर्देश के हर एक प्रवासी के लिए अपने द्वार भी खोले और उनके इनके गंतरव्य तक पहुचाने के साथ-साथ उन्हें हर प्रकार का सहुख करने में अपना जोगतान दिया लोग बहुत सारी चर्चाएं करते थे लेकिन हम आभारी है प्रवामंत्री मोदी जी के जिनके मार्क दर्शन और पेड़ना से हम लोगों ने उस समय 40 लाग प्रवासी उत्तरवर्देश के अंदर आये थे सभी लोग चिंतिते कहां जाएंगे क्या करेंगे आप क्यों ऐसा काम कर रहे हैं अपने उपर ये सब बवाल क्यों लेना चाहते हैं मैंने का उत्तरवर्देश के हैं रोग का उत्तरवर्देश ये पूरा दिकार है और जो गुज हमारे पास होगा हम अर्संभवन की मदद करेंगे और मुझे पसंदा है यहरे प्रवासी उत्तरप्रदेश वासी ने पुरानुसासन का ध्यान रखा, उत्तरप्रदेश सासन की सुरिधा को सिर आँखों पर रख करके और फिर हमारे साथ मिल करके उत्तरप्रदेश के अंदर करोना प्रबंदन का एक बहत्रीन उधारन प्रस्तुतिया जो देश के अ सब्सक्राइब और उत्तर प्रदेश में आज बदलती भी तस्वीर उसी का उधारन है आपने बदलते हैं उत्तर प्रदेश को देखा है पिशले पांच साल के अंदर हर एक सरकार में अपने स्थर पर्योगदान क्या होगा करना भी चाहिए चंता इसलिए चुनती भी है लेकिन आपके सामने यहीं उधारन होना चाहिए उत्तर प्रदेश के अंदर आज से पांच वर्से पहले हर एक व्यक्ति के सामने उत्तर प्रदेश का मौज़मान हो उत्तर प्रदेश का कुई प्रबुद्जन हो उत्तर प्रदेश का व्योसाई हो उत्तर प्रदेश का किसान हो उत्तर प्रदेश की बहने हो उत्तर प्रदेश की किसी भी तपके कोई भी व्यक्ति क्यों न रहा हो उसके सामने पैचान का एक संकट होता था पता नहीं लोग क्या सोचेंगे लोग क्या बोलेंगे लोग अपनी पैचान बताने मुष्ण कोच करते थे लेकिन आग मैं कह सकता हूँ कि आप डेश के अंदर भी और दुनिया के अंदर जहां कहीं भी जाएंगे उत्तर प्रदेश आपको उत्तर प्रदेश की पैचान से आप भी गौरवानित होते होंगे उत्तर प्रदेश के नाम पर मिल्ले सम्मान से हर विक्ति स्थाथ को कहता है कि हाँ उत्तर प्रदेश ने कुछ नया किया है और करना चाहता है आई यह इसले पांच उवर्सां के अंदर प्रधानमंत्री मोधी जिए नित्रतों में उनके मार्क दरसल में नोगों नी कीए ऊस सेक्टर में और किसी एका प यूह अनुनकी काम किया ओधर्व होती है कि क्या हम हमने प्रभावी डंक से लागों किया बिना वहिदभाव के हर तब के पुसका लाप दिया कोई यह नहीं कह सकता कि हमने किसी के साथ जाती मात, मजवब, छेतर भासा के आधार पर कोई वहिदभाव किया हो कोई हमसे यह नहीं कह सकता कि हमने पिकें चूच किया हो कभी नहीं हो सकता मेरा एमान नाए रजिनिक जीवन में हम अपने मुल्यों और आदर्सों के अंसार अपनी विचार भारा के अंसार चुमाओं में जाते हैं लेकिन राजनी की उन मुल्यों और सिद्दाद्टों और सिद्धान्तों पर गेम विश्वास करते हैं जो भारत की लोक्तांत्रित परंपरा ने हम सब को बताया है बिना भेदभाओ के सासन की योजना का लाब हर एक तब के को देना बिना भेदभाओ के सासन की योजना को हर एक व्यक्ति तक पहुंचाना और इस कारे को हम लोगोंने पूरी प्रतिबता के साथ लागू करने का कारे किया आद पर नाम है, किस रूप में याद करिए ज़ए हम लोगोंने उत्तरम्रदेश में पहले दिन में आया था तो मैंने दो काम किये थे आप लोग मुंबई में रहते हैं, बहुत संकट नहीं होगा, लोगों के एक कल्चर भी है, लोगों ने पहले दिन से ही अपने ब्यस्त दिन चरिया को अपने जीवन का हस्ता बनाया, लेकर मुत्रभरदेश के अंदर आज से पांच वर से पहले असिस्तिती नहीं थी, बेटि बहुत सारे अवहावक अपने बच्चों को दूर होस्टल में भीजते थे, जिनके पास कैके सिटी नहीं वो क्या करते रहेंगे, बहुत सारे लोगों ने अपनी बेटियों को स्कुल भीजना बंद कर दिया था, बहने बाजार नहीं जा पाती थी, हर जगे और सुरक्सा का कारण्टी होनी चाहिए, और दूसरा कि illegal कोई भी कारे नहीं होगा, और अगले 24 घंटे के अंदर मैंने से प्रभावी दूसे लागू करने क्या है, कि देखो एक तो उत्तरप्रदेश के अंदर हर एक अस्तर पर आप कारवाई करें, अगर कहीं भी मेरे सामने सिकायत आई, किसी बेटी, किसी वहन की ओर से सिकायत आई, कि हमारे आवागमन में, हमारे श्वतंतरता में, इस देख्तिने या खलानी अस्तन पर ये हुआ है, बाधा पहुची है, सुरक्सा खत्रे में है, तो वहाँ पर सब किम जवाब देख करें, एक अभिहान चला, दूसरा आमने उसी दिन, मैंने उसी दिन पहे किया, मैंने क्या मैं जितने illegal activities हैं, एक, जितने illegal स्रट्रहों से चलते इस सब बंग कर रहो है, और साथ-साथ, जिन माफ्याज ने किसी गरीब की, किसी कंजोर की, किसी व्यापारी की, किसी उद्भ्यमी की, लैंड पर जवरन क पब्जा क्या है कि लिए 24 घंटे के इंदर ये सब हड़तावा दिखाई देना चाहिए और इसके बाद फिर आपकी कारवाई भी इसके बाद प्रादम भी जाना चाहिए और आप में देखाऊगा ये सब हड़तावा दिखाई दिया होगा आज यो प्रिवर्तन हुआ है यह दगभक 6 वर्स होने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में पहली बार हुआ है कि कोई मुख्यमंत्री 5 साल का अपना कारेकाल पूरा करने के बाद फिर से दो तिहाई बहुमत के साथ सरकार बना रहा है कि पहली बार हुआ है 37 वर्स के बाद को इस सरकार रिपीट कर रही है इस प्रदार मंत्री मोदी जी का इससी नित्रत्व है उनका मार्ग दरसन है जंता जनारदन का यास्त्रिवाद इसलिए पराप्त हुआ क्योंकि उसे लगा कि हाँ इस परिवर्तन के साथ हमें हमें भी स चुना हो रहा था लोगा सारी बाते करते थे और देखता था कि कभी-कभी मुझे बहुत सारे लोग कैते थे जब मैंने महिला सुरक्षा को लेकर करके एक कदशियां वहुद्ध सारी अंच गलत तरीक से प्रश्तु किया लेकिन आसरे जनक है जब चुनाओ है तो वही मातेयीं, वही बैने और वही बेटियां बहुती थी कि हम लोग ना हमारी कोई जाती है, ना मत है, ना मजब है, हमारा वोट क्यों सीब की जाए? यह वही कहती थी, आधी आवादी ने उन सभी सीमाओं को तोड़ा, उन सभी बादहाओं को तोड़ा और फिर से दो तिहाई बहुमत के साथ डंके की चोट पर हमारी सरकार फिर से उत्तरभ्रदेश की जन्ता की सेवा कर रही है आपने देखा होगा पिसले पॉने छे वर्स के अंदर उत्तरभ्रदेश के अंदर कोई दंगा नहीं हुआ इसे बात को आस्वस्त करने के लिए हूं, आप तो उत्रप्रदेश में आपका संबाध है संबंध है, बरावर आना जाना है परिवर्तम आपने देखा होगा और परिवर्तम की तिसामे के जाने वाले परियास को भी आपनी मेस्दीक से महसूस किया इस सभी चीजें बहुत तेजी के साथ वहां गटित हुई है अब दिख रही है यहाँ तब है जब हम लोगों ने मात्र धाई वर्स का कारेकाल भी है नि मात्र हम दो वर्स का कारेकाल ही पूरा कर पाए थे तब तक करोणा महामरी आ गई है और तब भी हम रुके नहीं दिगे नहीं जुके नहीं और हमने प्लाइन का रास्ता भी नहीं अपनाया है हम मजबूती के साथ जुटे रहे डटे रहे आगे बढ़ते रहे हरे एक फिर्ड में अक्तर प्रदेश ने कुछ में कुछ नया किया है और ये प्रिवर्तम उसी का हिस्सा है करोणा कालगंड में जब कि अधि जुनिया पुस्त थी उत्तर प्रदेश अपने आने हैस करा रहा था था तुर। ओंधर देश की पहनी डिश्पले इनिक अ कि अनल रगती और ये उत्रप्रदेश के अंदर आज इसमें प्रोड़क्शन भी प्रारंब कर दिया है उत्रप्रदेश ने आज कानुन विवस्ता के एक बेहतरीन मौडर्वना किया है है हमने इसके लिए हमें रिफॉर्म करने पड़े पुलिस फोर्स का मौडनाइजेशन करना पड़ा कि डेजलाक से दिख भरतियां हम लोगों ने की लेकिन भरती की प्रक्रियाती पारदर्शी थी किसी को उंगली उठाने का उसर भी नहीं देखा है हम लोग अब तक पांच लाग से दिक युवाओं को सरकारी नौकरी दे चुके हैं कोई उंगली नीच उठा सकता कि कि इसी को जाती के नाम पर मत या मज़ग के आधार पर किसी के साथ भेद्वा हुआ हूँ और मैंने पहले दिन ही कहा था भरती के लिए जो नियामक बोड़ थे आयोग थे इन सब को मैंने पहले दिन कहा मैंने का आपके कारे में किसी काहस्तक सेप नहीं होगा मुझे निस्पक्स और पारदर्सी भरती की प्रक्रिया चाहिए और अगर इसमें सिकायत होगी जितनी फ्रीडम मैंने दी है उतनी सक्ति से कारवाई भी करोगा आप टैक करें और आपने देखा होगा एक भी सिकायत मैं कहा था मुझे याद है जब लोग सहच चुनाबब चल लेते बा क्मबाइक है भी लोग कैते देधे होगा अगरि फिलिस में कोई ना कोई न वह थी हुआ और आप देखना, जिन नौजवानों ने अपनी पुरी जवानी साथ कर दी, भरती नहीं हो पाते थे, जिन भार प्रेक्टिस करते थे, दोड़ते थे, सुबह साम दोड़ते थे, पंदरा, पंदरा किलो मिटर दोड़ते थे, नेकिन नौकरी के समय, उनको रोग दिया चलता आज दिना सिपारिस के, आज उत्तर प्रदेश सरकार की कोई भरती निकलती है, मुझे भी नहीं पता कि कौन कर रहा, कौन इस एजन्शिस को कराएगी, किसका कहां सेंटर पढ़ रहा है, किसका सेलेक्शन हो रहा है, जब सब का सेलेक्शन हो जाता है, तो मैं निक्ति पत्र के लिए जरूर कुछ नौजवानों को बलाता हूँ, और उनसे पोस्ता हो, कि भही मुझे बताओ कि आप से किसी ने कोई बात को नहीं ही, कहीं भी किसी भी अस्तर पर, तो साब बातचीत के दोरा नहीं पता लग जाता है, बोडी लेंग्विज से पता लग जाता है कि इनक अस्तर क्या है, तो उसके बाद फिर मैं नुक्ति पत्र के बाद उनकी पोस्टिन कहां होनी है, ये भी मुझे भी नहीं पता है, ये सब ओटो मोड पर अपने आप होता है, अपनी उससे शायता, सारी चीज़ा ओनलाइन है, किसी कभी कोई मानुए हस्तक से भाई नहीं, ये प्रक्रिया, और उस प्रक्रिया को अपनाने के बाद, जब मैं बागपद में जाता था, उससे पहले भी कि तुम मैं ने देखा, एक गाओं में, अब आज तरे करेंगे, यूपी पुलिस में 27 नौज़वान भरती भी थे, तो क्या, वहां से हमारा प्रत्यासी हार जाएग कभी नहीं और हम डंके की चोड़कर हां चुनाच जीते हैं, सारे सर्वे थे, हम चुनाच जीते थे, क्योंकि अगर पब्लिक ने हम पर विस्वास बिक्त किया है, तो हमारे विस्वास को भी वे नजर अंदाज नहीं करेंगे, और यह हुआ था, उतरगदेश के इंडर इस प्रदेश के अंदर, इसे पहले कि कहो अथी सत्र के पहले उतरगदेश के बारे में, कि जहां से अगर आप सड़क मार्ग से चलो, सड़कों पे गड़े दिखने लग जाए, या सायकाल अंधेरा हो जाए, मान के चलो उतरगदेश की सिमा प्रारम हो गए, आज इंटर स्ट प्रदेश की राजधानी लखमों का पूरवी चोर से जोडने के लिए, गुंदेल खन एक्सप्रेस वे को प्रदेश की राजधानी से जोडने के लिए, पस्यमी उतरगदेश को पूरवी उतरगदेश से जोडने के लिए, गंगा एक्सप्रेस वे पर कारे हो रहा है, यह इंटर स्ट्रुक्चर डेवलमेंट के जो कारे होए है, गाओं की कनेक्टिविटी को, जन्पदों की कनेक्टिविटी को, जिस प्रतिवत्ता के साथ आग पिछले कुछ वर्सों के अंदर प्रिवर्टिक ठोटी में देखा होता, यह कनेक्टिविटी, मुझे याद है, 2017 के पहले, गोरकपुर में एक फ्लाइट जाती थी दिल्ली से और वह भी कभी-कभी जाती थी, मुझे जब संसथ सत्र में आना होता था दिल्ली, तो पहले च चार घंटे मुझे गोरकपुर से लखनो जाने में लगते थे, फिर गोरकपुर से दिल्ली आता था, ऐसे दिल्ली से अगर मुझे अचानक आना होता था तो पहले लखनो आता था, लखनो से चार घंटे की दूरी तय करके तब गोरकपुर पहुंसता था, आज गोरकपुर से नकेवल दिल्ली के लिए मुंबई के लिए कुलकता के लिए बेंगलोरु के लिए हैद्राबाद के लिए एंदाबाद के लिए प्रियागराज के लिए 14 फ्राइट गुरकपुर से चल ले हैं और 9 एयरपोर्ट आज के दिन पर हमारे पूरी तरहे क्रिया सील है दस एयरपोर्ट पर हमारा वरत्मान में कारेर चला है जिसमें से पांच हमने बनाकर कि तयार कर ले हैं रों, हमने एयरपोर्ट आथर्टी के साथ M.U.U. कर लिया है कि भई हम आपको ये एयरपोर्ट दे रहे हैं आप इनका संचालन करिए और इनके संचालान इनके maintenance की जिमेदारी आपकी जो खर्चा आएगा राज्य सरकार उसका पैसा देखे हम दे रहे हैं पांच अन्य एरपोर्ट हमारी निर्माना धीन है कोई सोचता था आजमगड में एरपोर्ट बने का आजमगड के नामसिद लोग डरते थे अनको धरमसाला में भी रूम नहीं मिलता था आज़वाँ एरपोर्ट बन रहा है विश्व विद्याले बन रहा है और उसी आजमगड के धरती में सांसद जो बने हैं यही काम करते हैं तेसी माया नगरी में रवी किस्व जी के साथी काम करते करते हैं आजमगड के सांसर भी बने है चित्रकूट में एरपोर्ट आज उसका निर्माण हो रांतिन चड़ों में चला सोनभत्र में एरपोर्ट अलीगण में एरपोर्ट मुरादाबाद में एरपोर्ट सहरंपुर में भी एरपोर्ट सरावस्ती में एरपोर्ट सरावस्ती भगवान राम के पुत्र ने बसाई थी और भगवान गुद्ध ने सन्यास के बार अपने सरवादिक चातुर मास यह चतिस वर्ष तक उन्होंने चातुरमास स्रावस्ती में ही ब्यतित किये थे यह स्रावस्ती के साथ जुडावर आज नहां यह एरपोर्ट बन रहा है बहप्रीन कनेक्टिविटी, एर कनेक्टिविटी, पांच इंटरनेशनल एरपोर्ट हम दे रहे हैं तीन हम लोग क्रियासील कर चुके हैं और एसिया का सबसे बड़ा एरपोर्ट भी हम लोग जीवर में बना रहे हैं देश के अंदर सरवादिक सहरों में मेट्रों, पांच में हमारा वर्थमान में चला है आगरा में वर्थमान में कारे चला है बाकी गोरकपूर, वारानासी, प्रियागराज, मेरट यहां की सर्वे की कारवई अंतिम चड़ों में चलते वे हम इसमें में मेट्रो को आगे लेके चल रहे हैं इसके लावा और भी कारिक्रा हमारे तेजी की साथ आगे बढ़ रहे हैं रैपीटरेल देश की पहली रैपीटरेल का कल आपने देखाओगा ट्रैल हुआ है दिल्ली से मेरट की दूरी पहले तै करने में लगते थे तीन गंटे आज मातर पैंतालीस मिनिट में आप इस दूरी को तै कर तोल्व लेन का एक्सप्रेस हाई वे बन चुका है मातर पैंतालीस मिनिट में ये आज उत्तर प्रदेश के मिनदर होगा और उत्तर प्रदेश इसलिए महत्तुकून है क्योंकि उत्तर प्रदेश आपका अपना प्रदेश है ओद्यों की क्विकास के लिए जिन चीज़ों के लिए आउस्यप जो भावत महत्वकूर चीज़ें होती हैं उसमें से सबसे पहले सासन और प्रसासन में उद्यमी और निवेसक का विस्वास उसे विस्वास हो कि मेरी फाइल अनावस्यक लड़केगी नहीं लाल फिता साई के सिकार नहीं होगी हम लोगों ने इसके लिए टेक्नोलोजी का उप्योग किया है हमारा निवेस मित्र पोर्टल देश का सबसे बड़ा डिश्टल फ्लेट फोर्म है जिसमें 350 से अधिक एक साथ उतलब्द हो सकती है और उसको हम लोगों ने वहाँ पर लॉंच किया है और वह सफलता पुर्वक कारे कर जिया चार लाग करोड रुपे से धिक का निवेस उसी पोर्टल की मार्कें से उत्तर प्रदेश केंदर हुआ है दूसरा अब हम लोगों ने निवेस सार्थी भी बना दिया है अगर किसी निवेसक ने हमारे साथ M.O.U किया तो निवेश सार्थी इसका प्रतिजिर monitoring करेगा कि आपने निवेश किया है तो निवेश की प्रक्रिया में कहां पे अब आपके सामने problem आ रहे हैं उसको हम उसके माध्यन से देख रहे हैं और फिर निवेश आपका हो गया है निवेश होने के बाद आपको समय पे इंसेंटिव निली है इसके लिए भी हम लोगों ने ओनलाइन प्लेट्फॉम बना दिया है डिजिटल प्लेट्फॉम के मात दिन से इस पूरी प्रक्रिया को बिना किसी मानुविय हस्तक सेप के आगे बढ़ाने की कारवाई को साथ हम आ कोई नहीं कह सकता यहां तक कि जो लोग वहां निर्मान कारे में लगें इंफ्रस्ट्रॉक्ट्ट्र डेवलमेंटरी जो लोग वहां कारे कर रहे हैं वहां पर आज कोई जब्रदस्ती किसी के साथ किसी के ठेके पट्टे पर हस्तक सेप नहीं कर सकता कोई जब्रदस्ती नह सकता है तीसरा है लेंड भैंक हुमारे का प्रयाप्त महत्रा में यहाद होगा मैंने एक jos 인्टी भू माथया टास्क वूर्श मुनाया था कि एंटी भूमाथ्या तास्कोर से हमने चौसट हजार एकर लैंड उनसे मुक्त कराया और मुक्त करा करके आज महातर हम लोगों ने अपना डिफेंस को लिडोर के लिए जो लैंड हम लोगों ने उपलब्द करा इसमें से जालतर लैंड वही है और बहतरी हो रहा है पूरी प के बाद इस सरकारी लैंड थी या नीजी लैंड थी तो उसका कंपंसेशन दे कर थे हम लोगों ने कारिक्रमों को आगे बढ़ा जाया है तो हर एक दिसा में यह है और सबसे महत्वपूर है किसी भी और जोगिक निवेस और विकास के लिए कि MSME का कलश्तर तेस का सबसे अच्छा MSME का जो बेस है वो यूपी के पास है 96,00,000 MSME यूनिट है यूपी के पास 96,00,000 कि मुझे याग था जब हमने वन डिस्टिक वन प्रॉडक्ट के अपनी नीटी प्राणम बखी थी वन डिस्टिक वन प्रॉडक्ट थी प्रम्प्रागत उद्यम को परमोट करने के लिए हमारे पुर्वजों ने बड़े परिश्रम के साथ हरे एक जनपत के साथ कुछ नो कुछ जोड़ा था हरे एक के साथ जोड़ा था देखे उत्तर प्रदेश ऐसे ही इस्वर की अराधना का और उनके अवतार की भूमी नहीं थी वो पुरसार्थ की भूमी रही है पुरसार्थ लोग उने परिश्रम से उत्तरप्रदेश को उत्तरप्रदेश बनाया, इस्वरी आउतार दविवां बारबार हुए, मा गंगा का अस्रिवाद और मा यमना का अस्रिवाद दविवां प्राप्तुवा, बाबा विश्वनात का धाम आहिसे लिवना, क्योंकि उत्तरव्रदेश में उस प्रकार्थी पोटेशी ती वहां के उध्यमियों ने हमारे पुर्वजों ने उस प्रकार्थी मेहनद की कौन ऐसा जन्पद है जिसके पास अपनी प्रमप्रागत पूजी नहो कौन साइसा जन्पद की पास नहों हर एक जन्पद की और उसी को हम लोगों ने 2018 में वन डिस्टिक वन प्रॉड़क्ट की रूप में प्रमोट किया था अब असरे करें कि इसने हमारे एक्सपोर्ड को दुखना से बिखिया है आज हम लोग लगए एक लाग साथ हजार हो रहे हैं कि इतना बड़ी को जा प्रदेस कि कि रूप 10 लाइन लॉग प्रदेश की बात हो रही थी अभी यहां पर जो बात की जा रही थी तथे के दौरजबाद बताई जा रही थी हमने अब उत्तर प्रदेश के अंदर आधने प्रधान मंत्री जी की किरपा और उनके मारक दर्शन में आज आप देखते हूं उत्तर प्रदेश के अंदर कैसे हम लोग ने इस कारेक्टरम को आगे बढ़ा है बहुत बहतरीन तरीके से हमन इसर न 무en अरएम वेशन डेंडिकेटेटर हें फरीटोर में उत्तर प्रदेश से होकर करके जाकर इसका जंचन भी उत्तर प्रदेश ही जेवर के पास है लोजिस्टिक हब के लिए वहाँ पर उत्रप्रदेश के अंदर जो पार संभावनाए है उन सब के साथ ही अब उत्रप्रदेश ने लैंड लॉक्ट स्टेट की अपनी धारणा को भी समाप्त करते हैं हमारे पास जो नदियां हैं इनको हम लोगों ने वाटर वे की रूप में वारानषी के बीच कि इसपे हम लोगों ने अपने कारगो सिवा प्रारम प्रारम भीसमें चलने प्रारम हो गये ए तेरा जन्वरी को आदने प्रधाम मन्तरी जी स्वारबश करेंगे दुनिया के सबसे बड़े क्रूचका वाराक सी से इबिबू आ जायेगा अभी से booking हो गई है और इसी वर्स की नहीं अगले दो वर्सों की booking भी advance में हो चुकी है अभी से booking हो चुकी है मैं अभी दो मेहने पहले बलिया गया था बलिया से सब्जी और मिर्चा हरी मिर्ची वहां से गल्फ के लिए एक्सपोर्ट करने के लिए जा रही थी तो मुझे कहा गया कि एक्सपोर्ट प्रमोशन के भाड़ने में से कहा किसाब जो है इसको आपको फ्लैक आप करना है मैंने का जरूर अब आप सोच सकते हैं कि हमारा किसान जो इससे पहले आम भी हम लोगों ने इसी मार्ग से दुनिया के देशों में भेजाता है तो तरब्रदेश में आप लैंड डॉक्त की समस्या काई भी यह समस्या नहीं हमारे पास वाटरवे हैं और वाटरवे अभी तो वारणासी तक प्रारम वाह इसको हम प्रियाग रास्त तक बढ़ाएंगे हम इसमें सर्यू नदी में भी अयोध्या तक लेकर दिया आएंगे हमारे पास तो प्रियाप्त मात्रा में लदियां है लदियों का एक बहुत अच्छा जाल हमारे पास मौजूद है और इसको भी हम प्योग करेंगे बहुत सारी चीज़े हैं और इसलिए 25 सेक्टोरियल फूर्ट प्रोसेसिंग के छेतर में इलेक्टिक वेकिल के छेतर में किसी भी एन्ने सेक्टर में IT, ITS के छेतर में हम किसी भी छेतर में जाकरके अपने निवेश के उन संभवनाओं को आगे बढ़ा सकते हैं और बेरा मन्ना है हर एक पूंजी हमारे लिए निवेश है कोई अच्छा विश्विद्याले खोलता है, मेडिकल कॉलेज खोलता है, कोई अच्छा सेंटर खोलता है, स्टार्टप प्रारंब करता है, यह हमारे लिए एक निवेश है, हमारे हर एक उस निवेशक का स्वागत करेंगे, और उतरप्रदेश ने उसके लिए पॉल्सीज आए थे, 70 वर्सों में 12 मेडिकल कॉलेज और 2017 से लेकर अब तक हम 35 गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज बना रहे हैं, लेकिन अब हम लोगों ने कहा कि कुछ हम निजी छेतर को भी इसमें जोड़ेंगे, पीपीपी मोट में हमारी पॉल्सी आ चुकी है, हमारे जो 10 जन्पत बच जिस पर हम मेडिकल कॉलेज मिर्मान की कारिकरम को आगे बना रहे हैं, और ये भी मेरा विश्वास है कि इस इन्वेस्टर समिट के साथ हम लोग उन जन्पतों को भी कवर कर लेंगे, वहाँ सारे सेक्टर हैं जिसमें कारी कैजा सकता है, इन सभी छेतरों में जो अपार सम् उतरप्रदेश ने MSB के पनी पॉल्सी बनाई है, एक हजार दिनों तक आपको कोई भी लाइसेंस लेजी के आओ सकता ने, आप अपना निवेस करिए, अपना अपने कैप्लिकेसं दे दिया, निवेस करिए, एक हजार दिनों तक ये परकरिया अपनी चलती रहे हैं, तब त सारी चीजें वहाँ पर हुई हैं, और इन छेत्रों में, जो हमारी 21 सेक्टोरियर पॉल्सीज हैं, मैं यूपी 24 से जड़े पदा दिकरियों से कहूंगा, कि वो सभी सदस्यों तक अगर उसको पहुचवा दे, क्या वो उसको डिजिटल प्रेट फोंपे भी आपको सकते हैं और उसका लाब ने उत्तरप्रदेश आज के दिन पर निवेश का सबसे अच्छा गंतव्य हैं, और इसी को ध्यान में रख करके हम लोगों ने जो आठ टीमें भेजी थी, मैंने अपने बरिश्टे मंत्रियों की आठ टीमें भेजी थी दुनिया के देशों में, जिन लोग दुनिया के विविले देशों में गए, बहुत पॉसिटिव रिस्पॉंस था दुनिया के दुदा, लोगों ने बहुत अच्छे दंग से उसको पॉसिटिव वे में लिया, और मैं चाहूंगा इस समय हमारे आठ सिटी में हमारे ये रोड सोर्स देश के अंदर होनी जा रह जी प्याजोच जी कह रहे थे, टेक्स्टाइल उब्योग के बारे में हम तो अब हमें ठेटेट ठेक्टीज के भी हम कॉंसेप्ट को लेकर क्या चुके है, चार सिटी में बना रहे हैं, अन्य जगे की प्रस्तावाएंगे हम वहां पी उस परकार के शुद्धा बंदी, अत इस सिटी के निर्माण के लिए भी हम लोग इन सभी कारिक्रमों कहीं भी नई सिटी के निर्माण के लिए सरकार उसमें सयोग देने के लिए है, नई कि उसमें हम हर प्रकार से तमाम अन्य सेक्टर्स में भी हम सयोग करने को त्यार और 25 सेक्टरिल पॉल्सीच को भी अगर आप देखेंगे उतरप्देश मुझे लगता है कि आप सभी उसमें थोड़ी भी रूची ले लेंगे तो उन संभावनाओं को आगे बढ़ा पाएंगे उतरप्देश ने जो आदनी प्रधान मंत्री जी के विजन के रूप एतै किया है कि भारत देश की पंस ट्रिलियन डॉलर की कॉनोमी बन अधा शु्मति भारत जब अपनी आजादी का अमृत 14 में भारत को दो औसर एसे आय listen के इसौिजन और भी प्रफलिक बना देते हैं खास तोर पर एक जिस बिर्टेन ने लगभग 200 वर्सों तक भारत में सासन किया था उसे पचाड करके भारत पांचवी बड़ी देश की पांचवी बड़ी अर्थव्योस्ता दुनिया की दुनिया है दूसरा आजादी के अमरित महत सो वर्सम है भारत जी 20 के देशों का निक् फिस्ती आवादी निमास करती है जिनका दुनिया के 75 फिस्ती पेड़ पर अधिकार है जिनका दुनिया के 85 फिस्ती जीडेपी पर अधिकार है और जिनका दुनिया के 90 फिस्ती पेटेंट पर भी अधिकार है उन 20 जी 20 के देशों का नित्रित्व भारत करेगा उसर पर हमार लिए भी अपने राज्चे से अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए जो अवसर है हम भी उससे बंचित नहीं होंगे इस विश्वास के साथ मैं यूपी डाइस्पोरास ने चुड़े भे आप सभी समानित सुदस्यों को आमंतित करूंगा कि उत्तरप्रदेश ने बैस्ट्रिक ब्यापारिक सुंदाय को उत्तरप्रदेश के अंदर आमंतित किया है तो उत्तरप्रदेश तो आपका अपना है आपको आमंतित करने के आ सकता नहीं बलकि आपको स्वेह में ही इस आयोजन के आय इस पोड़ा से चुड़े भे अपने सभी पदादिकारियों को फिर्दे से धन्यवाद देता हूं और जो भी आपके प्रस्ताव आएंगे हम उसका स्वागत करेंगे और उत्तर प्रदेश तो हम इस पारे में कैस करते हैं कि अगले पांच वर्सित के अंदर आधने प्रधान कि नहीं होना चाहिए इस विश्वास के साथ मैं आप सबकी उपस्तिति के लिए आपका एक वार फिर से धन्यवाद करता हूं आप सबको आपका स्वागत करता हूं अभिनंदन करता हूं धन्यवाद जय है